सेमसंग ने अपना एक और नया स्मार्टफून सेमसंग गलेक्सी M15 फैब जी को लॉंच कर दिया वह दूसरी तरह मोटो डोला कंपनी का पाप लग स्मार्टफून मोटो जी थार्टी फॉर फैब जी बैसे तो इन दोने स्मार्टफून की प्रैस में 2800 रुपीज का डिफ्र 28GV वाले वीरियंट को बाई कर सकते जो कि मोटो जी थार्टी फॉर फैब जी के पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज कि 2800 रुपीज कम खर्च करने के बावजुद भी आप लोगों को 8GV रैम वाला वीरियंट देखने को मिल जाता है स्मार्टफोन का अगर परफोर्मेंस की बात करीजा है जैसा कि आप समय लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता एक तरब 12,000 रुपीज से कम की प्रैस में प्रोसर देखनों को मिल जाता है वही दूशी तरब गलेक्सी के एम 15 5G का जो अंतितू स्कोर निकल के आता है वही दूसी तरब मोटो जी 34 5G का जो अंतितू स्कोर निकल के आता है 4,37,000 निकल के आता है अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खास कर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे है तो इन दोने स्मार्टफोन के GFX स्कोर यारी गेमिंग स्कोर को जाना बहुत जाना जरूरी है जब इन दोने स्मार्टफोन में 30 मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरब मोटो जी 34 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वह दूसी तरब गेलेक्सी के M15 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 2600 निकल के आता है दोने स्मार्टफोन का अगर डिस्पले से एक मिन की बात करी जरो डिस्पले की कौर्टी तो काफी जड़ा बेटर गेलेक्सी के M15 5G में देखने को मिल जाती है 6.5 इंच की सुपर AMOLED डिस्पले देखने के मिल जाती है पर डिस्पले के अच्छी स्मूथनेस के लिए सिर्फ 90 हर्टे रीफ्रेश एट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है दोने स्मार्टफुन के अगर क्यामरा सेग्मेंड की बात करी जाए वैसे तो दोने स्मार्टफुन में एक जैसा मेगाफिक्सल वाला सेमे अपर्चर का प्रामरी कैमरा देखने को मिल जाता है तो आप लोगों को गैलक्सीय के M15 में बेटर देखने को मिल जाती है 50 मेगा फिक्सल का मिन प्रामरी केमरा मिलता जिसका आपर्चर F1.8 अपर्चर देखने को मिल जाता है बाकी के 2 कैमरे 5 प्लेश 2 मेगा पिक्सल के मिल जाते हैं विट LED फ्लैसलेट के साथ वहीं दूरी तर विद एलेडी फ्लैसलेट के साथ उन्हें स्मार्टफुन का अगया सेल्फी कैमरे की बात करी जा तो एक तरफ मोटो जी थार्टी फॉर फाब जी जिसका प्रेस का में उसमें आप लोगों को 16 मेगा फिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने के पिल जाता है जिसका अपर्चर F2.45 अपर्चर देखने को मिल जाता है वही दूसरी तरफ डॉसरी तरफ गैलेक्सी के में 15ग प्रेस पर्ट काいきます की माउस सपोर्ट देखने के पिल जाता है वहाई दूसरी तरब गैलेक्सी के M15 5G में 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती 25 वाट के फास्ट चारजिंग के साथ USB टैप सीपोर्ट का सपोर्ट देखने के पिल जाता है सिकोर्टी फीचर के लिए दोने स्मार्ट फोन में साइड मौटेट फिंगर पिन सेंसर देखने को मिल जाते हैं तो अब बात करीजा कि दोनों में से कौन सा स्मार्ट फोन आप लोगों के बैश अगर आप लोग भी समसंग के स्मार्ट फोन को काफी जड़ा पसंद करते 15,000 पिस से कमके प्रैस में सैमसंग का आल रंडे स्मार्ट फोन लेने के लिए सोच रहे तो गैलेक्सी के एम 15 5G अपने प्रैस में काफी जड़ा बेश्ट है पर अगर आप लोग का बजट काफी जड़ा काम है और 12,000 पिस से कमके प्रैस में एट जीवी रैम वाला नया फैब झाब देजू देख थैस टाइव झाब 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 का बशने का झाब जग झाब झाब झाब